Hello everyone, welcome to Study IQ. Study IQ के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक नया हवाई अड्डा जो बिहार में शुरू हो रहा है और वो है दरभंगा हवाई अड्डा। इस हवाई अड्डे के क्या मायने हैं, कौन-कौन से हवाई अड्डे बिहार में और बन रहे हैं या ऑलरेडी हैं, उड़ान योजना क्या है, और मैं आपको भारत के वो सारे हवाई अड्डे बताऊंगा जो पिछले छह महीनों में खबरों में रहे। तो शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक सवाल आपसे पूछता हूं, आ, कमेंट्स खुले हैं, आपको आंसर बताना है। बिहार में अभी-अभी भारत की पहली महिला जनजातीय पुलिस बटालियन शुरू की गई है। इस भारत की पहली महिला, अ, जनजातीय पुलिस बटालियन यानी वुमेन पुलिस ट्राइबल बटालियन का नाम क्या है? आपके ऑप्शंस हैं ये मुक्ति वाहिनी, स्वाभिमान वाहिनी, नारी शक्ति दल या ज्योति वाहिनी। इसका आंसर मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो सबसे पहले ये जो ऑफिशियल किया, ये ऑफिशियल न्यूज सबसे पहले की रविशंकर प्रसाद ने। रविशंकर प्रसाद जो हमारे कानून मंत्री हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री हैं, तो रविशंकर प्रसाद ने ट्विटर पर ट्वीट करके कहा कि बिहार के लोगों के लिए खुशखबरी, दरभंगा एयरपोर्ट अब बनके तैयार और 8 नवंबर से शुरू हो जाएगा दरभंगा से दिल्ली मुंबई की फ्लाइट। यानी दिल्ली और मुंबई ये दो फ्लाइट तो शुरू हो ही रही हैं और इन्हें स्पाइस जेट कंपनी उड़ाएगी, क्योंकि जो बिड किया था स्पाइस जेट कंपनी ने वो विन किया था, यानी कि जो बिड है वो अवार्ड किया गया था स्पाइस जेट कंपनी को उड़ान योजना के तहत। तो ये जो एयरपोर्ट बना है उड़ान योजना के तहत बना है और दिल्ली मुंबई 8 नवंबर से फ्लाइट शुरू हो जाएगी। चलिए अब मैं आपको पूरा पहले मैप समझाता हूं, ठीक है। सो ये है हमारा ग्रेट कंट्री, इसमें हम मैप में देखते हैं बिहार कहाँ है। ये है बिहार, यहाँ पे ये मैंने इसको इसकी बाउंड्री बना दी है एक बार, और बिहार यूपी से कनेक्टेड है, यूपी से इसकी, अ, सीमा लगती है, फिर झारखंड से लगती है, झारखंड बिहार से ही अलग हुआ था सन 2000 में। उसके बाद बंगाल से सीमा लगती है बिहार की और नेपाल से सीमा लगती है। तो बिहार को हम जूम करते हैं यहाँ पे, ये ऑफिशियल मैप है बिहार का, तो आप इसमें देख सकते हैं हम दरभंगा की बात कर रहे हैं, यानी कि हम नॉर्थ बिहार की बात कर रहे हैं। दरभंगा डिवीजन है जिसमें 3 डिस्ट्रिक्ट आते हैं, मधुबनी, दरभंगा और समस्तीपुर। तो आप देख सकते हैं अभी बिहार में जो एयरपोर्ट चालू हैं वो कौन से हैं, तो मैं इसको ग्रीन कलर में रंग रहा हूं। एक तो है पटना में, ये पटना है, सो एक तो एयरपोर्ट पटना में चालू है जो है जयप्रकाश नारायण एयरपोर्ट। वैसे तो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है लेकिन इंटरनेशनल फ्लाइट अभी उड़ती नहीं है, हालांकि इसका नाम इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, इसको लिखते हैं जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल एयरपोर्ट, लेकिन इंटरनेशनल फ्लाइट यहां से नहीं चलती हैं। और दूसरा जो एयरपोर्ट है वो गया डिस्ट्रिक्ट में है, ये है साउथ बिहार में गया डिस्ट्रिक्ट।
और गया वाला जो एयरपोर्ट है वो इंटरनेशनल है। वहाँ पे कई बुद्धिस्ट देशों में फ़्लाइट जाती हैं, थाईलैंड में जाती है, भूटान में जाती है, म्यांमार में जाती है। तो गया वाला जो है वो एक प्रॉपर इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। बिहार में कुछ दूसरी जगह भी एयरपोर्ट हैं, लेकिन वो चालू नहीं है। जैसे मुंगेर में एक एयरपोर्ट है, वो चालू नहीं है, मुजफ्फरपुर में है, रक्सौल में है, लेकिन इनमें से कोई भी एयरपोर्ट चालू नहीं है। इनमें से एयरपोर्ट या तो मिलिट्री के अंडर आते हैं, जैसे जो पूर्णिया वाला एयरपोर्ट है, पूर्णिया में एयर स्ट्रिप है, वो एयरफोर्स के अधीन आती है। इसी तरह से पटना में बिहता जो एयर स्टेशन है, वो जो स्ट्रिप है, एयरफोर्स के अधीन आती है। तो इस तरह से कई बार मिलिट्री कंट्रोल करती है, लेकिन चालू जो एयरपोर्ट हैं, जो आज के टाइम में काम कर रहे हैं, वो बस दो हैं, एक पटना और एक गया। यानी मैं कह सकता हूँ कि दरभंगा एयरपोर्ट जो बन रहा है, यह बिहार का तीसरा एयरपोर्ट होगा जो चालू होगा। और आप देख सकते हैं कि अगर आपको, अगर आप खास तौर पे उत्तर बिहार से हैं, अगर आप कहीं पे भी उत्तर बिहार से हैं और आपको अगर फ़्लाइट लेनी है तो आपको कितनी दूर जाना पड़, आना पड़ता। और अगर आप मान लीजिए पूर्वी बिहार से हैं तो फिर आपके लिए कुछ भी नहीं है, कोई एयरपोर्ट नहीं है, आपको पटना या पटना या गया आना पड़ेगा। यहाँ पे एक चीज और बताना चाहूँगा आपको, यहाँ पे अगर आप मान लीजिए जमुई में रहते हैं या आप बांका डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं तो आप एक नया एयरपोर्ट बन रहा है, यहाँ पे कहीं है देवघर, झारखंड में जो है देवघर, जो बाबा बैद्यनाथ धाम के लिए मशहूर है, वहाँ पे भी नया एयरपोर्ट बन रहा है और बस समझ लीजिए दो तीन महीने में चालू हो जाएगा। तो अगर आप जमुई या बांका डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं तो आप जमुई से कुछ सौ किलोमीटर दूर होगा बाबा बैद्यनाथ धाम, जो ये डिस्ट्रिक्ट की बात कर रहा हूँ मैं देवघर की, तो आप ये वाला एयरपोर्ट भी ले सकते हैं। ठीक है, देवघर वाला भी बस बन के समझ लीजिए तैयारी है। दरभंगा एयरपोर्ट पर हवाई सेवा का जो इतिहास है वो काफी पुराना है। यहाँ पे 1941 में विमान सेवा शुरू की गई थी, लेकिन यह सिर्फ दरभंगा के राजा और उनके जो बहुत ही खास वीवीआईपी गेस्ट होते थे उनके लिए उपलब्ध थी। उसके बाद दरभंगा के राजा ने 1950 में आम लोगों के लिए दरभंगा एविएशन के नाम से एक हवाई उड़ान कंपनी की शुरुआत भी करी, जिसके बेड़े में सात विमान थे और यह कंपनी दरभंगा से कोलकाता तक विमान सेवा चलाती थी। लेकिन 12 वर्ष तक सेवा देने के बाद यह कंपनी उन्नीस सौ बासठ में बंद हो गई थी। फिर वर्ष 2008 में स्पिरिट एयरवेज नाम की एक कंपनी ने दरभंगा से दिल्ली तक उड़ानें संचालित करने का प्रयास किया, लेकिन पहला विमान ही रनवे से उतर गया और दुर्घटना होते होते बची। उसके बाद सारे प्रयास छोड़ दिए गए थे। अब उड़ान योजना के तहत बिहार में दो एयरपोर्ट का चयन किया गया है, एक तो दरभंगा और एक किशनगंज। मैं रिपीट करता हूँ, दरभंगा और किशनगंज में एयरपोर्ट बन रहे हैं उड़ान योजना के तहत।
और ये इतना खास क्यों है? उड़ान योजना के तहत बन रहे हैं, इसका मतलब क्या है? देखो, उड़ान योजना में जो वो जगह पे एयरपोर्ट बन रहे हैं जहाँ पे जहाँ पे कोई बनाना नहीं चाहता, जहाँ पे क्योंकि वो प्रॉफिटेबल नहीं होता। क्योंकि इसमें उड़ान योजना में एक बात यह भी है कि अगर आप एक घंटे की फ्लाइट उड़ाते हैं तो आप पच्चीस सौ रुपए से ज्यादा यात्री से चार्ज नहीं कर सकते। यानी स्पाइस जेट कंपनी जो विमान सेवा उड़ा रही है उसे वो पच्चीस सौ रुपए से ज्यादा टिकट का दाम नहीं रख सकती कोई भी ऐसे स्थान के लिए जहाँ तक एक घंटे की फ्लाइट है। यानी अगर दो घंटे की फ्लाइट है तो दाम इससे पाँच हजार से ज्यादा नहीं हो सकता। प्रति घंटा दाम पच्चीस सौ रुपए से ज्यादा नहीं हो सकता। और अंडर सर्व्ड और अनसर्व्ड बोलते हैं, यानी ऐसी जगह जहाँ पे या तो एयरपोर्ट है नहीं या एयरपोर्ट है और फ्लाइट नहीं जाती, उन जगह पे उड़ान योजना के तहत एयरपोर्ट बन रहे हैं। इसको बोलते हैं उड़े देश का आम नागरिक। तो कई सारे एयरपोर्ट उड़ान योजना के तहत बन रहे हैं और बिहार में उड़ान योजना के तहत दो एयरपोर्ट बन रहे हैं, दरभंगा और किशनगंज। तो मैं आपको किशनगंज वाला भी दिखा देता हूँ मैप पे। ये है किशनगंज, एकदम नेपाल बॉर्डर से लगता है, ये किशनगंज है यहाँ पे। और इससे जो ईस्ट बिहार है उसे फायदा होगा किशनगंज एयरपोर्ट को बनने से। अरारिया, पूर्णिया, कटिहार, इन डिस्ट्रिक्ट्स को फायदा होगा। वैसे पूर्णिया में भी एक एयरपोर्ट बन रहा है, यह भी याद रखिए, लेकिन अभी जमीन अधिग्रहण शुरू नहीं हुआ है, अभी बहुत समय लगेगा उसको बनने में। तो पूर्णिया में भी एयरपोर्ट बन रहा है। उसके बाद अब अगर दाम आप टिकट का इतना कम रखेंगे तो एयरलाइन जो है, विमान कंपनी, उसे नुकसान हो सकता है, तो इसीलिए सरकार जो है उनको कई तरह की रियायतें दे रही है। दरभंगा एयरपोर्ट जो बन रहा है इसका रनवे 9000 फीट लंबा है, जो कि पटना एयरपोर्ट के रनवे से भी ज्यादा है। और दरभंगा एयरपोर्ट पे आप मिलिट्री प्लेन भी उड़ा, उड़ा, उतार सकते हैं, उड़ा सकते हैं। तो वहाँ पे फाइटर प्लेन की सुविधा भी है और वहाँ पे आप बड़े विमान भी उतार सकते हैं, जैसे बोइंग या एयरबस कंपनी के जो अत्याधुनिक बड़े विमान हैं उनको उतारने के लिए भी वहाँ का एयरवे पर्याप्त है, उपयुक्त है। दरभंगा में एम्स भी बन रहा है, तो इससे जो एम्स है वहाँ उससे जो पेशेंट्स हैं उन्हें भी फायदा होगा। पटना के वैसे मैं बता दूँ, पटना का जो एयरपोर्ट है उसकी क्षमता साल में पाँच लाख, पाँच लाख लोगों की है, यानी पाँच लाख लोग उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अभी 26 लाख लोग उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। यानी पटना का जो एयरपोर्ट है वो ऑलरेडी ओवर यूज्ड है। और पटना में इसीलिए एक नया स्ट्रिप बन रहा है, बिहटा। तो बिहटा में नया एयर स्ट्रिप बन रहा है, सिविल टर्मिनल बन रहा है, लेकिन अभी इस पे काम काफी स्लो है, अभी इसमें टाइम लगेगा बनने में। यहाँ पे मैं आपको कुछ और भी एयरपोर्ट्स बताना चाहूँगा जो न्यूज में रहे अभी, जैसे जो हुबली का एयरपोर्ट है कर्नाटक में, जिसे हुब्बली भी बोलते हैं, तो वो उसको बेस्ट उड़ान एयरपोर्ट का अवार्ड मिला है।
कुशीनगर का जो एयरपोर्ट है, वो अंतर्राष्ट्रीय हो गया है अब। कुशीनगर यूपी की बात हो रही है। कुशीनगर वो जगह है जहाँ पे भगवान बुद्ध ने अपने प्राण त्यागे थे। इंदौर का जो एयरपोर्ट है, देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट, वो भी अब अंतर्राष्ट्रीय हो गया है। बेंगलोर का जो कैंपेगौड़ा हवाई अड्डा है, वो भारत का पहला हवाई अड्डा है, जिसमें एविएशन वेदर मॉनिटरिंग सिस्टम लगाया गया है मौसम पूर्वानुमान जानने के लिए। औरंगाबाद का जो हवाई अड्डा है, ये बिहार वाले औरंगाबाद की बात नहीं हो रही, ये महाराष्ट्र वाले औरंगाबाद की बात हो रही है। तो औरंगाबाद का जो एयरपोर्ट है, उसका नाम छत्रपति संभाजी महाराज एयरपोर्ट रख दिया गया है। भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण यानी एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ़ इंडिया के द्वारा ओन्ड पुडुचेरी एयरपोर्ट भारत का पहला सोलर एयरपोर्ट हो गया है। ये पहला सोलर एयरपोर्ट वैसे तो कोची एयरपोर्ट है केरल का, लेकिन एएआई का पहला एयरपोर्ट जो सोलर हुआ है वो है पुडुचेरी। फिर इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट दो कारणों से न्यूज़ में था। एक तो ये भारत का पहला single use plastic free airport हो, हो गया है और दूसरा यहाँ पे प्राइवेट एयरप्लेन्स के लिए एक्सक्लूसिव टर्मिनल बना है। जयपुर गुवाहाटी और तिरुवनंतपुरम हवाई अड्डे खबरों में थे क्योंकि अदानी ग्रुप ने किराए पे ले लिए हैं पचास साल के लिए और मुंबई एयरपोर्ट में भी 74 परसेंट हिस्सा अदानी ग्रुप को दे दिया गया है। कैंपेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट यह भारत का पहला एयरपोर्ट है जिसपे डिसेबल्ड एयरक्राफ्ट रिकवरी इक्विपमेंट भी लगाए गए हैं। सो, ये था हमारा वीडियो बिहार में दरभंगा हवाई अड्डा कंप्लीट एनालिसिस। I hope ये आपको पसंद आया होगा। अगर आप नॉर्थ बिहार में रहते हैं तो आपके लिए डेफिनेटली अच्छी खबर है ये, और अगर आप विमान से ट्रेवल करना चाहते हैं तो ये डेफिनेटली आपके लिए अच्छी खबर है। कोई भी आपके इस पे कमेंट्स हो, डाउट्स हो तो आप कमेंट्स में लिख के मुझे नीचे पूछ सकते हैं। और जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर है स्वाभिमान वाहिनी, जो सेना बनाई गई है, महिला जनजातीय पुलिस फोर्स बनाई गई है, उसका नाम है स्वाभिमान वाहिनी। मिलते हैं स्टडी आईक्यू के अगले वीडियो में। Thank you for watching.